हर हर महादेव दोस्तों, आप सभी को श्रावण मास की हार्दिक शुभकामनाएं। देखिए, जो सावन का महीना है वो माता पार्वती और शिव जी का प्रिय महीना है। सावन का जो महीना है वो चातुर्मास का प्रथम महीना होता है और देवशयनी एकादशी से देवउठनी एकादशी तक इस दौरान चार मास आते हैं, सावन, भादों, कुआर, कार्तिक। और इस दौरान जो भगवान विष्णु होते हैं वो योग निद्रा में अपनी चले जाते हैं और भगवान Bholenath सृष्टि का संचालन करते हैं। और ऐसी धार्मिक मान्यता है कि इन चार महीनों की अवधि में भगवान Bholenath माता पार्वती के साथ पृथ्वी लोक पर निवास करते हैं और संसार की जो गतिविधियां हैं उनका निरीक्षण करते हैं। और पृथ्वीवासियों के लिए ये जो समय है वो स्वर्णिम अवसर के समान है, जिसमें वे भोले बाबा की वंदना आराधना करके उन्हें मनाकर उनकी और माता पार्वती की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। तो आज मैं बात करूंगी सावन के महीने में किए जाने वाले कुछ ऐसे उपायों के बारे में जिन्हें अगर आप कर लेते हैं मन से, श्रद्धा से, तो निश्चित ही आप पर भोले बाबा की और माता पार्वती की कृपा होगी। तो देखिए, मैं सबसे पहले बात करूंगी पहले उपाय के बारे में। तो आप जब भी शिवालय जाएं सावन के महीने में तो शिव जी पर 108 चीज़ों का दान करके आएँ, 108 चीज़ें चढ़ा कर आएँ। अब वो 108 चीज़ें कुछ भी हो सकती हैं, अन्न के दाने हो सकते हैं, चावल ले लें आप, मूंग के दाने ले लें, गेहूं ले लें, या काली मिर्च भी ली जा सकती है, या कोई भी फूल ले लें, सफ़ेद फूल, नारंगी फूल, जो फूल आपको मिल जाए आप वो फूल चढ़ा सकते हैं। 108 बेलपत्र चढ़ा सकते हैं। और अगर कुछ नहीं है तो आप 108 बार महामृत्युंजय का जप जरूर करें भगवान शिव जी के समक्ष बैठकर। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे उपाय के बारे में। तो ये जो श्रावण का महीना है, इस महीने में आप किसी ना किसी चीज़ का त्याग जरूर कर दें। अब वो त्याग आप हरी पत्तेदार सब्जी एक तो कर सकते हैं, वो ना खाएं, या दूध का कर दें, दही का कर दें। वैसे तो ये चार महीनों की बात करें तो इन चार महीनों में अलग अलग महीनों में अलग अलग चीज़ों को छोड़ा जाता है। जैसे सावन में हरी पत्तेदार सब्जी नहीं खाई जाती है, और भादों में दूध नहीं लिया जाता है, कुआर में दही नहीं लिया जाता है, और कार्तिक में बैंगन, मसूर की दाल, ये चीज़ें, उड़द की दाल, ये नहीं खाई जाती हैं। तो आप इन चीज़ों का त्याग कर दें तो बहुत ही उत्तम है। और सबसे ज़रूरी बात तो सबसे पहले अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपको नॉन वेज का त्याग ज़रूर करना है। नॉन वेज सावन में बिल्कुल नहीं खाना है। और हो सके तो सावन के महीने में आप प्याज लहसुन का सेवन भी ना करें। और इसके अलावा आप जैसे एक नियम बना लें, शिवालय जाएं सावन के महीने में तो आप घर से शिवालय तक नंगे पैर जाएं, चप्पलों का त्याग कर दें। और इसके अलावा आप कई चीज़ें हैं जो आप, आप अपनी इच्छा के अनुसार उनका त्याग कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगी तीसरे उपाय के बारे में। तो जैसा मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया कि माता पार्वती और शिव जी दोनों ही इस पृथ्वी लोक पर निवास करते हैं चार महीनों की अवधि के लिए। तो अगर आप सुहागन हैं तब आप माता पार्वती को सुहाग की सामग्री ज़रूर भेंट करें। और आप ज़्यादा से ज़्यादा सुहाग की सामग्री सुहागिनों में भी बांट सकती हैं, दान कर सकती हैं। और अगर आप कुंवारी हैं और सुयोग्य वर की प्राप्ति चाहती हैं तो ऐसे में आप Shiv Parvati की युगल जोड़ी की हर रोज़ नियम से और विधि विधान से पूजन करें।
तो अब हम बात कर लेते हैं चौथे उपाय के बारे में। तो जो फल आप पूरे साल की पूजा से नहीं पा सके हैं वो इस बस एक सावन के महीने में भगवान शिव की आराधना वंदना करके पा सकते हैं। वैसे तो अगर आप हर रोज़ शिवालय जाकर पूजा करें और एक लोटा जल समर्पित करें शिव जी पर तो ये अति उत्तम है। और अगर किसी कारण से आप नहीं जा पा रहे हैं हर रोज़ तो आप सोमवार के यानी सावन के सोमवार के दिन तो ज़रूर जाएं और उन्हें पवित्र मन और सच्चे हृदय से जल समर्पित करें और जल में आप गंगा जल जरूर मिला लें। इसके बाद आप शिव जी का पंचामृत से धूप, दीप, अक्षत, चंदन, सफ़ेद फूल, बेलपत्र या जो आपके पास उपलब्ध हो जाए उससे आप उनका पूजन करें। और ज़रूरी नहीं है आप बहुत सारी चीज़ों से उनका पूजन करें, बहुत जो चीज़ें आपके पास उपलब्ध हो जाएं उनसे आप पूजन कर लें। बस पूजन करते समय आप को सिर्फ एकाग्र होकर पूजन करना है, ये नहीं आप पूजन कर रहे हैं और यहाँ वहाँ की चीज़ों का ध्यान कर रहे हैं। अब मैं बात करूँगी पांचवें और बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय के बारे में। तो अगर आपके मन में कोई मनोकामना है, कोई इच्छा है, तो सावन के महीने में आप हर रोज़ मिट्टी के shivling बनाएं, छोटे से shivling बना लें और उनका पूजन करें, क्योंकि छोटे shivling आसानी से बन जाते हैं और मिट्टी भी कम लगती है। तो आप छोटे shivling हर रोज़ बनाएं, उनका विधिवत पूजन करें, जल से, पंचामृत से या कच्चे दूध से या जिससे आपकी इच्छा हो उससे उनका पूजन करें। निश्चित ही आप देखेंगे सावन में आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। तो अगर आप किसी मनवांछित फल की प्राप्ति चाहते हैं तो सावन में ये उपाय जरूर करें। शिव जी बहुत जल्दी प्रसन्न होने वाले देवता हैं, निश्चित ही आपकी मनोकामना को पूरी करेंगे। आशा है आप सभी को वीडियो ज्ञानवर्धक लगा हो। वीडियो अगर ज्ञानवर्धक लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए Om namah shivaya.